Hello student, our unit number 8 is start. हमारी फर्स्ट पोएम है The Sun, जो बहुत ही छोटी और प्यारी सी पोएम है, जिसके बारे में हमारे जो पोइट है जॉन ड्रिंक वाटर, वो सन से बातें करते हुए बताया गया है। फर्स्ट हमको क्या करना है, listen and repeat. I told the sun that I was glad, I am sure I don't know why. Somehow the pleasant way he had of shining in the sky just put a notion in my head that wouldn't it be fun if walking on the hill I said I am happy to the sun. इसके जो पोइट है उनका नाम है जॉन ड्रिंक वाटर, जो क्या कह रहे हैं कि मैंने सन से कहा है कि मैं बहुत खुश हूँ। I am sure I don't know, लेकिन यकीनन मुझे पता नहीं है कि मैं खुश क्यों हूँ। Somehow the pleasant way he had of shining in the sky. सूरज को देखकर उसे, मतलब जो हमारे पोइट है उनको लगता है कि उसे भी सूरज की तरह रोशन होना है। Just put a notion in my head that wouldn't it be fun. वो अपने दिमाग में सोचते हैं कि ये बहुत ही मज़ेदार होगा अगर वो पहाड़ पर चल सके, मतलब पोइट अगर पहाड़ पर चल सके और सूरज को अपनी रोशनी देने के प्रयास को देख सके। सूरज किस तरह रोशनी देता है, रोशनी देने के लिए वो कौन-कौन सी कोशिश करता है उसको वो देख सके। That wouldn't it be fun if walking on the hill I said I am happy to the sun. ऐसा उसे सूरज के साथ-साथ पहाड़ियों पर चलने में बहुत ज़्यादा खुशी होगी। अगर वो सूरज के साथ इसी तरह से चलता है पोइट तो उसको भी जो है बहुत ही खुशी होगी। Our second question is write the rhyming word. Why, sky, glad, sad, fun, sun, had, had. Our third question is look at the picture and fill in the blank using the word given in the bracket. Bracket में हमको वर्ड दिए हुए हैं और एक्शन देखकर हमको उन वर्ड को suitable fill in the blanks में लिखना है।
The sun is dash in the sky. Sun क्या करता है स्काई में? शाइनिंग करता है। यस, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? Shining. Second, Raj is dash the ladder. Raj क्या कर रहा है? पिक्चर में दिखाया गया ना, राज क्या कर रहा है? सीढ़ियों पर चढ़ रहा है, मतलब climbing. Raj is, Raj is climbing a ladder. Third one, John is, John क्या कर रहा है माइक लेकर? यस, सिंगिंग अ सॉन्ग। तो यहाँ पर हमारे फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा? Singing. Fourth one, Jenny is dash a banana. Jenny क्या कर रही है? बनाना खा रही है। तो इसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे? Eating. Jenny is eating a banana. Our chapter is finish. Please share, subscribe and like my channel. Thank you.